Viksit Bharat Sankalp Yatra. दोस्तों, ये एक ऐसी यात्रा का आयोजन किया गया है जहां पर भारत, Bharat Sarkar की जितनी भी इम्पोर्टेंट नीतिज़ हैं, जितने भी अच्छे अच्छे जो प्रोग्राम सरकार ने चलाए हुए हैं, उसके बारे में लोगों को रीच आउट करा जा रहा है ताकि उनको इस बारे में पता लग सके। तो एक रथ यात्रा काइंड ऑफ एक निकली हुई है पूरे देश भर में, जो गांव-गांव में जा जाकर लोगों को सरकारी नीतियों के बारे में बता रही है। तो इसके चार एम्स हैं। जो चार एम्स हैं वो ये है कि एक तो भाई ऐसी पॉपुलेशन है india के अंदर जिन्हें अभी तक सरकार की जो बहुत सारी पॉलिसीज़ उन्हें उन्हें पता ही नहीं उसके बारे में, कि हो सकता है कि उन्हें भी उसका कुछ लाभ मिल जाए, बट एटलीस्ट इन्फॉर्मेशन तो उन्हें पता लगे, तभी तो वो लाभ उठा पाएंगे। दूसरा, एक हमारे सरकार ने क्या-क्या जो schemes चलाई हुई हैं उसके बारे में लोगों को अवेयर करने हैं। तीसरा कि वहाँ की जो जितने भी लोग मिले उनके साथ जो हमारे गवर्नमेंट के जो beneficiaries हैं schemes के, वो interact करें लोगों के साथ, वो अपने personal experiences उन्हें बताएं कि उन्हें कहाँ पर बाधा आती है या क्या उन्हें अच्छा लग रहा है, एक फीडबैक दें। और उसके अलावा अगर कोई ऐसे लोग भी हैं जो वहीं की वहीं फ़ायदा उठाना चाहते हैं किसी स्कीम का, तो वो उसमें एनरोल कर सकें कि beneficiaries डायरेक्ट ही जो है ना, आपकी सरकार आपके घर पे आ गई है तो आप सीधा उन schemes का फ़ायदा उठाएं। अब ये सब बातें सुनने में तो अच्छी लगती हैं, लेकिन इसमें हो ये रहा है कि कुछ कुछ जगह ऐसी भी है जहाँ पर लोग पसंद नहीं कर रहे कि इस तरह से सरकार की नीतियाँ जो कि एक वैन के रूप में चल रही हैं वो इस तरीके से दिखाई जाए। एक्चुअली रीज़न ये भी नहीं है, रीज़न ये है कि अब जब गाड़ी जाती है तो गाड़ी पे लिखा होता है Modi Sarkar. तो कुछ लोगों का ये कहना है कि भाई अगर ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं तो जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उसके अंदर या तो Bharat Sarkar लिखा होना चाहिए या इंडियन गवर्नमेंट लिखा होना चाहिए। एक तो आपने लिखा हुआ है Modi Sarkar और आप सरकार का पैसा यूज़ कर रहे हो आप publicity कराने के लिए schemes की। मतलब लोगों को कहीं ना कहीं ये लग रहा है, कुछ लोगों को भी ये तो सरकार अपनी खुद की publicity कर रही है और सरकारी पैसे से पूरी publicity चल रही है, तो ये चीज़ ठीक नहीं है। तो आप मुझे बताइए आप लोगों को इस बारे में क्या लगता है कि क्या Modi Sarkar का ये जो इनिशिएटिव है कि हर गांव में जाके सरकार की जो नीतियां हैं उसके बारे में लोगों को बताया जाए, क्या ये ठीक है या कुछ अलग है? क्या उन्हें Modi Sarkar की जगह सिर्फ Bharat Sarkar लिखना चाहिए? तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए। और अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है, आपको कुछ मज़ा आ रहा है, तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और खुश रहिए, हंसते रहिए। Thank you.